ये अजीत पवार आपको दिखाई दे रहे हैं अभी। आ, बाकी एलाइज में आ, मुझे नहीं लगता कि कोई छूटा है।
सुनील तटकरे साथ में हैं। नहीं, लगभग सब आ गए हैं।
सौरभ सौरभ जब ये कैबिनेट बर्थ की बात होती है तो बार बार मुझे वो फ़ोन कॉल और वो टेप्स याद आते हैं जब जर्नलिस्ट सेट करा करते थे और बहुत पहले से तैयारी होती थी।
जी।
और अब हमको ये भी नहीं पता है, हमें मतलब जीरोक्स तक लीक नहीं होता है, जहाँ पहले कैबिनेट बर्थ की चर्चाएँ लीक हो जाया करती थी और जर्नलिस्ट सेट करा करते थे। जो परिपाटी भारत में बदली है, मेरे ख्याल से इसके लिए भी हमें क्लैप करना चाहिए।
बहुत से लोगों को लग रहा था ये इस बार गठबंधन की सरकार में शायद ऐसा कुछ होगा, नहीं हुआ।
कल पहली बार सौरभ ऑन पेपर नाम आए हैं। इसके पहले की जो बैठक हुई थी वो सिर्फ चर्चा हुई थी, उसमें पेपर पर कुछ भी नहीं लिखा गया था। कल जो प्रधानमंत्री के घर पे जो बैठक हुई थी उस बैठक में नाम को शामिल किया गया था और कल रात से लोगों को बताना शुरू कर दिया गया था। एलआईसी को तो कल रात में ही बता दिया गया था, बाकी बीजेपी के लोगों को आज सुबह साढ़े आठ नौ बजे के बाद बताना शुरू किया गया था और सबको ये हिदायत दी जा रही थी कि बताना बिल्कुल नहीं है।
मैं मैं
अच्छा, एक्टर अक्षय कुमार, उनको भी न्योता है आज का।
अमित मालवीय।
अक्षय कुमार को आपने देखा। धर्मेंद्र प्रधान की चर्चा हम लोग जो है पहले जो है कर ही चुके हैं। अच्छा, एक बात और रिमार्केबल जो है, क्योंकि हम इतनी मीडिया में चर्चा हुई कि तीन कैबिनेट, चार कैबिनेट, ये एमओएस मांगा गया है। एक जो सबसे बड़े आपके एलाइज हैं जीडीयू और टीडीपी, एक कैबिनेट एक एमओएस, दैट्स इट.
जी देखिए, ऑन रिकॉर्ड जो कृष्ण कुमार हैं टीडीपी के सांसद, उन्होंने मुझसे कहा कि हम चाहते थे कि हमको चार मिले कम से कम, हमको थोड़ी सी मायूसी हुई है कि हमें सिर्फ दो मिला है, लेकिन उन्होंने इस उम्मीद के साथ ये कहा कि एक्सपेंशन में शायद इसको कॉम्पनसेट करेंगे। इस तरह को उसको इस तरह से भी देखा जाना चाहिए सौरभ कि जब टीडीपी को आप सिर्फ एक एमओएस और एक कैबिनेट दे रहे हैं तो हो सकता है कि जेडीयू को भी इससे एक मैसेज देने की कोशिश की गई है। और आप और हम जानते हैं कि टीडीपी को या चंद्रबाबू नायडू को समझाना इस लिहाज से बहुत आसान है।
और एक चीज़ ये तो है ही, मैं शांतनु की बात पे कहना चाह रहा हूँ कि इन्होंने बिल्कुल सही कहा कि एक ज़माना था कि इस लिस्ट के जीरोक्स बट रहे होते थे
नहीं, मैं तो कुछ और कह रहा था, जब जर्नलिस्ट सेट करते थे कि कौन बनेगा,
कि
Decide कोई और कर रहा होता था।
अरे सेट तो जर्नलिस्ट कभी नहीं करते थे, वो तो एक उनकी गलत फहमी रह सकती है जर्नलिस्ट की।
जर्नलिस्ट डिसाइड करते थे और हाँ देखिए, अरे अरे अब जब नाम नाम मत गलवाइए, क्या हमने नीरा राडिया के टिप्स नहीं सुने हैं क्या हमने?
नहीं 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 नहीं, नीरा राडिया की टिप्स में आप कितनी बोलचाल कर लो, कितना ही बड़बोलापन किसी को बना के दिखाए कोई मंत्री जर्नलिस्ट, मैंने तो देखा नहीं।
वही जो नाम थे वही बने थे बाद में जी,
एक दो लोग हैं जिन्होंने मंत्री बनवाए अपने समय पे, उनका नाम मैं यहाँ नहीं ले सकता। लेकिन जो लेकिन मैं दूसरी बात कह रहा था कि एक समय टोटल लीकेज थी, नियर टोटल, एक समय बिल्कुल नहीं।
बचा रहे हैं अपने मित्रों को आप।
होना तो कहीं इसके बीच का चाहिए ना, पत्रकारों को कुछ ही नहीं मालूम पड़े, ये भी कहाँ की बहुत ऐसी बात है जिसकी हम बहुत तालियां बजाए बैठ
नहीं, आज तो मुझे थोड़ी बीच की चीज लग रही है, नहीं तो ये लिस्ट भी कहाँ पता
देखिए,
के
लगती थी।
मुझे
कि देखो साहब इनको
नहीं नहीं, बताया नहीं है,
मुझे
सब बाद में मालूम पड़ेगा।
अच्छा बताया नहीं, ये भी आपके सूत्र ही हैं।
मुझे मुझे लगता है कि
अभी तक सूची नहीं बताया।
हाँ
पत्रकारों का भी अमृत काल अब शुरू होने वाला है, इसलिए हम सबको खुश होना चाहिए। आज उसके संकेत मिल गए कि थोड़े नाम वाम मिल गए तो चर्चा होने लगी है। तो अमृत काल में तो यही होता है ना कि आप भी सुखी रहें और सरकार भी सुखी रहे। तो पत्रकारों का अमृत काल है, आनंद मनाइए, पुरानी बातों को छोड़िए। कौन ये सही है कि एक टीवी चैनल के दफ्तर से तय किए जाते थे और हेलो राजा को बना दो और प्रजा को बना दो, जो भी होता था, तो उसको छोड़िए, बीती ताही बिसारिए अब।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन अब ठीक है, आने वाले समय में हम पत्रकारों को कुछ जानकारियां मिलेंगी, ऐसी उम्मीद की जानी चाहिए।
नहीं, आज प्रधानमंत्री के सुबह वाले लेक्चर में यह भी था, मीडिया से जरा देख देखभाल के बात करना।
वो तो उन्होंने उन्नीस में भी कहा था।
प्रधानमंत्री तो प्रधानमंत्री तो हर बैठक में आ, ऐसा कहते रहे हैं कि भैया वो याद है ना कि जब आप दिल्ली पहुंचोगे कोई आपको बनाने के लिए कहेगा, और वो होता भी था। मैं तो बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूं, जब वो सांसद बन के बिहार से यहाँ आए थे तो रेलवे स्टेशन पर उनके लिए एक्सेंट गाड़ी खड़ी थी। मैं 2004 की बात बता रहा हूँ।